अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स। हाँ जी, तो my dear students, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं chapter number 11 chemistry second year. My dear students, chapter 11 को हम हर लिहाज से स्टडी करेंगे, लेकिन मैंने एक और शेड्यूल बनाया है क्योंकि आप लोगों के पेपर बड़े नज़दीक हैं, तो आपको पता होगा कि हर चैप्टर में से शॉर्ट क्वेश्चन कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं और लॉन्ग क्वेश्चन कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं। तो पेपर्स को देखते हुए अब जो आप लोगों की ऑनलाइन लेक्चर की वीडियोज़ हैं वो और तरतीब से बनेंगी। सबसे पहले हम हर चैप्टर के शॉर्ट क्वेश्चंस की छोटी छोटी वीडियोस बनाएंगे, फिर हम लॉन्ग क्वेश्चन को तरतीब से डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा जो पहला शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके सामने है कि write down the structural formulas for glycol and glycerol, कि आपने glycol और Glycerol का स्ट्रक्चरल फार्मूला तहरीर करना है। My dear students, क्योंकि हमारा पहला टॉपिक ही अल्कोहल्स है तो मैं उसी का शॉर्ट क्वेश्चन उठा रहा हूं। तो सबसे पहले हमारे पास जो फार्मूला हम बनाने जा रहे हैं वो हमारे पास है glycol. My dear students, एक बात याद रखिएगा, glycol अल्कोहल है, दो कार्बन दो OH ग्रुप। तरतीब क्या बताई मैंने, glycol में टोटल दो कार्बन है, हर कार्बन के पास एक OH ग्रुप है। तो देखिएगा फार्मूला क्या बनता है, ये देखें, ये एक कार्बन, ये दूसरा कार्बन, और मैंने बताया कि इस कार्बन के पास भी एक OH ग्रुप है, इस कार्बन के पास भी क्या एक OH ग्रुप। ये glycol का फार्मूला बन गया। लेकिन एक चीज रह गई, कार्बन की वैलेंसी। अगर हम देखते हैं इसके पास भी एक OH है, इसके पास भी एक OH है, और कार्बन का कार्बन से सिंगल बॉन्ड है, तो इधर भी एक बॉन्ड, इधर भी एक बॉन्ड, टोटल बॉन्ड हुए दो। तो यहां पर जो हाइड्रोजन रिक्वायर्ड है वो कितने, दो रिक्वायर्ड है। इसकी बात करें तो यहां पर भी एक बॉन्ड है, यहां पर भी एक बॉन्ड है, दो हाइड्रोजन रिक्वायर्ड है, तो यहां पर भी टोटल कितने हाइड्रोजन आएंगे, दो हाइड्रोजन आएंगे। तो ये फॉर्मूला हमारे पास किसका बन गया, glycol का। तरतीब क्या बताई, दो कार्बन, उनके दरमियान सिंगल बॉन्ड और दोनों के साथ एक एक OH ग्रुप। अब हमारे पास जो नेक्स्ट फार्मूला बन रहा है वो बन रहा है Glycerol का। ऊपर वाला जो फार्मूला हमने लिखा वो हमने लिखा glycol, ये मैं जरा लिख दूं ब्लैक से, glycol. पहला हमारा फार्मूला किसका था, glycol का था। दूसरा Glycerol का है। क्या फर्क है glycol और Glycerol में? Glycol में दो कार्बन है, Glycerol में तीन कार्बन है। तो आप क्या बताएंगे कि Glycerol total three carbon atoms, ठीक है जी, विद सिंगल बॉन्ड आपके सामने, और हर कार्बन के पास एक OH ग्रुप है। ये देखें, इस कार्बन के पास भी एक OH ग्रुप, इस कार्बन के पास भी एक OH ग्रुप, और इस कार्बन के पास भी एक OH group, which is called a hydroxyl group, जिसको हम कौन सा ग्रुप कहते हैं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हैं। तो glycol my dear students दो कार्बन दो OH, Glycerol तीन कार्बन तीन OH। तो यहां पर वैलेंसी पूरी करवा दें, ये कार्बन एक बॉन्ड इधर बना रहे हैं, एक बॉन्ड इधर बना रहे हैं, टोटल दो बना रहे हैं, दो की कमी है तो हाइड्रोजन भी दो आएंगे। सेंटर वाले कार्बन में आ जाए, एक बॉन्ड इसकी राइट साइड पे है, एक बॉन्ड इसका लेफ्ट साइड पे है, और एक बॉन्ड इसका डाउनवर्ड है OH के साथ। टोटल तीन बॉन्ड ये बना रहे हैं, बॉन्ड इसको चार बनाने चाहिए तो एक बॉन्ड की कमी है, तो यहां पर हमारे पास एक हाइड्रोजन आ जाएगा।
इस कार्बन की पास कर, इस कार्बन के पास एक ये राइट पे बना रहा है और एक डाउनवर्ड बना रहा है, मतलब एक बॉन्ड ये है और एक बॉन्ड ये है, टोटल दो बॉन्ड ये बना रहा है और दो की कमी है, तो यहाँ पर हम कितने OH लगाने वाले हैं, दो, कितने हाइड्रोजन लगाने वाले, दो हाइड्रोजन। तो ये था glycol का फार्मूला और ये है Glycerol का फार्मूला कि glycol है वह two carbon atoms two hydroxyl groups, मतलब OH को हम हाइड्रोक्सल ग्रुप कहते हैं। अगर Glycerol की बात करें three carbon atoms and three hydroxyl groups.